Hello my dear kids and parents, welcome to my channel my Pathshala by Neetu Nigam. अभी मैं CBSE syllabus के according computer subject class third के चैप्टर वाइज चैप्टर को एक्सप्लेन कर रही हूँ। उसके बाद उसके बुक के क्वेश्चन सॉल्व करवा रही हूँ। तो यह वीडियो उन पेरेंट्स एंड बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जो क्लास थर्ड में हैं या फिर अपने बच्चों को खुद पढ़ाना चाहते हैं। तो इसे लास्ट तक अवश्य देखिएगा। तो चलिए, इससे पहले मैं बता देती हूँ आपको computer hardware and software, storage device, introduction to window basic, इन तीनों चैप्टर्स को मैं एक्सप्लेन करके इसके बुक के क्वेश्चन सॉल्व करवा चुकी हूँ। आज हमारा टॉपिक रहेगा मोर ऑन MS paint. तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter more on MS Paint. In the previous class you have learn about different tools used in MS Paint. इसके पिछले क्लास में आपने MS paint के डिफरेंट टूल्स को यूज़ करना सीख लिया था। In this chapter we will learn about some more useful tools in MS Paint. इस चैप्टर में हम सीखेंगे MS paint के और यूज़फुल टूल्स को। इसमें हम ये जानेंगे, you will learn, इस चैप्टर में आप सीखेंगे paint टूल्स में line tools, curve tools, polygon tools, paint brushes, undo and redo का हम कैसे यूज़ करेंगे। Paint tools. You can make different drawing in MS Paint using shapes and tools group present in MS Paint. आप MS paint में ड्राइंग कर सकते हैं शेप एंड टूल्स ग्रुप के डिफरेंट टूल्स को लेते हुए। Now we let us about the some useful tools. तो आइए हम जानते हैं टूल्स के कुछ यूज़फुल MS paint के टूल्स को। पहला है हमारा ये शेप ग्रुप्स हैं, इसमें से ही एक टूल्स हम ले रहे हैं लाइन टूल्स। लाइन टूल्स में a line tools is use to draw straight line to draw straight line. Line tools का उपयोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने के लिए होता है। अब हम देखेंगे स्ट्रेट लाइन कैसे हम ड्रॉ कर सकते हैं। To draw straight line follow this step. Number 1, click on the line tools. सबसे पहले हम लाइन टूल्स पर जाएंगे। Second, click anywhere on the page to draw a line. हम पेज में कहीं पर भी उसको क्लिक करके लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। Hold the mouse and drag the pointer to draw line. Mouse को होल्ड करते हुए पॉइंटर को ड्रॉ करते हुए, पॉइंटर को ड्रैग करते हुए लाइन को ड्रॉ करेंगे। And number 4, release the button when the line is as long as we want it to be. उसके बाद हम बटन को छोड़ देंगे और फिर जब तक कि लाइन जो है पूरी तरह से बन नहीं जाए।
इस प्रकार ये लाइन टूल्स जो है ड्रॉ हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे curve tool. We use curve tools. Curve tools के लिए हम इस ऑप्शन को यूज़ करेंगे to draw curve line. Follow this step to draw curve line. Curve line draw करने के लिए हम निम्न स्टेप को फॉलो करेंगे। Number 1, click on the curve line tools. सबसे पहले हम कर्व लाइन टूल्स पर क्लिक करेंगे। 2, click anywhere on the page to draw a line. Page में कहीं पर भी जाकर हम लाइन को ड्रॉ करने के लिए क्लिक करेंगे। Third, lift your finger from the mouse button, click somewhere on the line and drag it any direction. Fingers को दबाते हुए हम माउस बटन पर क्लिक करेंगे, कहीं पर भी लाइन को ले जाते हुए ड्रैग करेंगे किसी भी डायरेक्शन में। And number 4, the straight line get curve in that direction. और स्ट्रेट लाइन कर्व लाइन के डायरेक्शन में जा सकते, sorry, the straight line get curve line in that direction. और उसी डायरेक्शन में हम लाइन को कर्व की तरफ घुमाएंगे। You can do this only twice. इसे हम दो बार कर सकते हैं। इस प्रकार नंबर 1, सेलेक्ट कर्व लाइन। सबसे पहले हम कर्व लाइन को सेलेक्ट करेंगे। And second, draw a line. फिर लाइन को हम ड्रॉ करेंगे। फिर थर्ड स्टेप रहेगा, कहीं भी बीच में से लाइन को हम ड्रैग the pointer, जो पॉइंटर रहेगा उस पर हम ड्रैग करेंगे। And number 4 step, curve line. इस प्रकार ये लाइन कर्व ड्रॉ हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा टूल्स है पॉलीगॉन टूल्स। A polygon is the close figure. We use this tools, इस प्रकार के tools to draw close figure. इससे हम क्लोज फिगर बना सकते हैं। इसमें हम करेंगे follow this step to draw a polygon. Number 1, click on the polygon tools. सबसे पहले हम पॉलीगॉन टूल्स पर क्लिक करेंगे। Next 2, click anywhere on the page to draw a line. उसी प्रकार पेज में कहीं भी हम क्लिक करके लाइन को ड्रॉ करेंगे। Third, click on the point where you want to draw the second line. उसके बाद हम पॉइंट को क्लिक करेंगे जहां पर हम सेकेंड लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं। And number 4, repeat step 3 to make as many sides and join last line with first line. इसी प्रकार 3 स्टेप हम करेंगे। उसके बाद तीनों साइड्स को एंड लास्ट लाइन को फर्स्ट लाइन से ज्वाइन करेंगे। अब इसको आप देखिए प्रैक्टिकली कैसे करेंगे। सबसे पहले हम टूल्स में सेलेक्ट पॉलीगॉन टूल्स लेंगे। Second step, draw a line, पहले लाइन ड्रॉ करेंगे। Next, join the line to draw the polygon. और फिर ये लाइन ड्रॉ करने के बाद ये 3 लाइन हम ड्रॉ करेंगे और फिर इस शेप को हम ज्वाइन करेंगे। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है paint brushes. Similar to the pencil, the brushes are use Brushes are also used to create various type of drawing in MS Paint. Similar pencil की तरह ही हम ब्रश को भी विभिन्न प्रकार के टाइप्स ड्राइंग बनाने के लिए यूज़ करते हैं। Lines can be draw through the brush tools in many size and effect. Lines बनाने के लिए हम इस ब्रश टूल्स का यूज़ करते हैं, जिससे हम विभिन्न साइज एंड इफेक्ट देते हुए लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। Paint have different brushes be use for different style. इस प्रकार के डिफरेंट ब्रशेज होते हैं जिनके डिफरेंट स्टाइल में हम उसको ड्रॉ कर सकते हैं। ब्रश कैलियोग्राफी, पत्ती ब्रश से हम कैलियोग्राफी कर सकते हैं। एयर ब्रश ये इस प्रकार के स्प्रे करने के लिए यूज़ होते हैं। Oil brush, crayon, marker, natural pencil and water colour, इस तरह के डिफरेंट ब्रशेस होते हैं। अब हम देखेंगे इन ब्रशेस का क्या यूज़ होता है। नंबर 1 है brushes. Brushes give additional effect to image and text. Brush ये जो है additional effect and text and image को एडिशनल इफेक्ट देता है। Second, calligraphy brush 1, calligraphy brush 1 and calligraphy brush 2 is use to create drawing with various thickness. Drawing में इसको बहुत ही पतला थिकनेस के लिए यूज़ किया जाता है। And calligraphy brush 2 use to create drawing with more thickness, और इसमें ज़्यादा थिकनेस के लिए किया जाता है। Air brushes help to create drawing with any droplets which will give the same effect as air brush colouring. Air brush help करता है हमें ड्राइंग में विभिन्न प्रकार के ड्रॉपलेट्स बनाने के लिए, जहां पर हम इसमें सेम इफेक्ट दे सकते हैं कलर में। Oil brush is use to create drawing with oil paint effect. Oil brush का यूज़ हम पेंटिंग में, ड्राइंग में ऑयल पेंट इफेक्ट डालने के लिए करते हैं। Crayon brush is use to give the impression to crayon drawing, और क्रेयॉन ब्रश का यूज़ हम क्रेयॉन ड्राइंग की इम्प्रेशन को दिखाने के लिए करते हैं। Marker brush is use to create painting with fine lines and bold strokes. Marker brush का यूज़ हम पेंटिंग क्रिएट करने समय फाइन लाइंस को बताते हैं, साथ ही उससे हम बोल्ड स्ट्रोक दे सकते हैं। नेक्स्ट हमारा हो जाता है natural pencil brush is same as the pencil tools which is use to create simple drawing. Natural pencil brush pencil tools की तरह यूज़ किया जाता है, जिसका यूज़ हम सिंपल ड्राइंग क्रिएट करने के लिए कर सकते हैं। Water colour brush is use to create water colour effect drawing. Water colour brush का यूज़ हम वाटर कलर इफेक्ट डालने के लिए करते हैं। अब इस ब्रश का यूज़ हम कैसे करेंगे, स्टेप हम देखते हैं। To use brush tools, Follow these step. Click on the down arrow to brush tools. नीचे हम ब्रश टूल्स पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट ब्रश स्टाइल, फिर हम ब्रश के स्टाइल को सेलेक्ट करेंगे। Select colour from colour 1, पहले कलर 1 से हम कलर लेंगे and select colour of choice, फिर हम जो भी कलर चाहते हैं उसको चॉइस करेंगे। Drag mouse on page to draw image और टेक्स्ट, फिर हम माउस को ड्रैग करते हुए इमेज या टेक्स्ट ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हम देख लेते हैं, ये टूल्स में हम करते हैं click on down, select brush, click colour box and 4 select colour and 5 draw image. इस प्रकार हम इमेज इस कलर में ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा चैप्टर हो जाता है नेक्स्ट हमारा टॉपिक हो जाता है undo and redo. If you make mistake using any the tools, you can undo your action by pressing icon. You can also do this by using Ctrl+Z. यदि आपको ड्राइंग करते समय कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप अंडू एक्शन पर क्लिक करके इस सेक्शन को क्लिक करेंगे, या फिर आप Ctrl+Z भी क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि आप प्रीवियस की स्थिति में आ जाएंगे और अपने ड्राइंग को सही कर सकते हैं। And next, if we draw on oval shape and have filled yellow colour by mistake, we can undo the mistake and fill it again with the colour correct colour. मान लीजिए यदि आपने ओवल शेप ड्रॉ किया है और बाय मिस्टेक आप येलो कलर उसमें फिल कर देते हो, तो यहाँ पर हम अंडू कमांड का यूज़ करेंगे और वापस से हम उसमें कलर अपने हिसाब से करेक्ट कलर फिल कर सकते हैं। Before undo and after undo. If you undo a step and then realize you should have kept the step, you can click on redo the pressing icon. You can also do this using Ctrl+Y. इसी प्रकार यदि आप undo step करने के बाद रियलाइज करते हैं कि आपको पहले वाले स्टेप चाहिए, तो you can click redo press icon and you can also Ctrl+Y. Drawing an image using paint tools. Use the square tools is make a house. Use a straight line tools make a rough roof on the house. Square tool से हम हाउस बना सकते हैं, स्ट्रेट लाइन टूल से हम छत बना सकते हैं घर की। Use the polygon tools make chimney. Polygon shape से हम चिमनी बना सकते हैं। Number 4, use the square and straight line tools in make window.
Sorry, square and straight line tool से हम विंडो बना सकते हैं। Number 5, use the curve line tools to add curtain to the window. Curve line को यूज़ करके हम विंडो की कर्टन बना सकते हैं, विंडो का पर्दा बना सकते हैं। And number 6, put a sun in the sky, use the circle tools. Circle tool से हम सन ये स्काई आकाश में सन बना सकते हैं। Put ray around the sun using the pencil tool. Pencil tool से हम सन के चारों तरफ किरणें बना सकते हैं। And number 8, colour the sky blue with the air brush. And air brush से हम इसका आकाश में कलर को ब्लू कलर कर सकते हैं। And then colour the sun yellow with the paint can. और सन का येलो कलर हम पेंट से कर सकते हैं। Paint the curtain with the paint brush. And paint से सर्टन निश्चित पेंट ब्रश से हम ये चीज़ बना सकते हैं। And write my home with my text, choose any style and colour you like, save file and my home. और इसी प्रकार आप एक घर बनाकर उसमें आकाश बनाएंगे और इस प्रकार इससे एक आप ड्राइंग बना सकते हैं। हाउस बनाएंगे, my home, ये आपका आकाश हो गया, सन हो गए, ग्रीन हो गए। तो इस प्रकार इस बच्चों आप इस प्रकार का प्रैक्टिकल MS paint में करके मुझे बताएंगे कि आपसे हो रहा है या नहीं हो रहा है। और इसमें हम रिव्यू देखते हैं, क्विक रिव्यू। लास्ट हमने क्या जाना, line tools use to draw straight line. Line tools का यूज हम स्ट्रेट लाइन में करते हैं। Curve tools is use to draw curve line. Curve line के लिए हम कर्व टूल का यूज़ करते हैं। Polygon tools is use to draw close figure. Close figure बनाने के लिए हम पॉलीगॉन टूल्स का यूज़ करते हैं। Paint brushes are use to create various types of drawing in paint. Paint brush का यूज़ हम पेंट ड्राइंग में विभिन्न प्रकार के वेरियस ड्राइंग बना सकते हैं। There are 9 types of brush style in brush group. Brush group में कितने स्टाइल हो रहे हैं? 9 टाइप्स के हो रहे हैं। Undo use to correct our mistake, shortcut key is Ctrl+Z। Undo से हम अपने मिस्टेक को सही कर सकते हैं और की से शॉर्टकट की Ctrl+Z use कर सकते हैं। And next redo is use to reverse the undo done. और रीडू का यूज़ हम अंडू के रिवर्स के लिए करते हैं एंड शॉर्टकट की के लिए हम Ctrl+I का यूज़ करते हैं। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर्स के एक्सरसाइज को सॉल्व करके बताएंगे। तो इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहें और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.